यह ओल इन अवर क्लास इस प्रोवाइड़ीड बाई एम्डेन पॉब्लिक स्कूल है और इस आंचिली तो टीच यू बिजन स्टुडिस हंची हम लोगों ने हमारा चेप्रे 2.2 पार्टनर्शिप और्गनेजिशन स्टार्ट किया हुआ है ठीक है जिसमें हमने कुछ बेसिक स होती है कि कोई ऐसा इलीगल बिजनस वो नहीं करेंगी जो पार्टनर्शिप फ़र्म होती है वो प्особक्राइण की जाती है partnership act 1932 यह क्या act होती है government हमारी act अमनाती रहती है अलगले matters के according ठीक है तो partnership को government करने के लिए partnership act 1932 क्या है बनाएगी है in case कोई dispute होता है तो इसके act के according हम क्या है actions लेती है हमारी government क्या लेती है actions लेती है फिर हमने कुछ इसके features पढ़े थे जिसमें से कुछ statuary थे और कुछ journal थे statuary हम पढ़े चुके है statuary में क्या पढ़ा था हमने statuary features वो features होते है जो कि क्या है हमारी act 1932 यानकी partnership act 1932 के अंदर क्या है बताए गए है प्रेस्ट्राइब किये गए है जो कि इस act के अंदर नहीं है लेकिन वो क्या है partnership firm के क्या है features होते है statuary features क्या है more than one partner इसका मतलब क्या है एक person खुद से partnership नहीं कर सकता यहाँ पर क्या है दो या दो से ज़ादा partner होने की ज़रूरत है maximum partner वैसे तो क्या है 20 है मतलब जो कि इस act के अंदर बताएगे है 20 है अगर यह act चाहे तो इसको 100 तक बढ़ा सकता है लेकिन अभी कितने है 20 अगर वो जो आप business कर रहे हैं यहाँ पस में वो क्या है business है sorry banking business है तब पार्टनर कितने होंगे 10 होंगे ठीक है उसके बाद second feature क्या था कि अगर कोई समाज सेवा के लिए हम इकठे हुए हैं और इकठे मिलकर काम कर रहे हैं तो वो partnership नहीं होगी वहाँ पर हमेशा क्या होना चाहिए business होना चाहिए यानि कि existence of business होनी चाहिए और जो business होगा वो क्या होगा legal होगा ठीक है उसके बाद क्या कहता है contractual relationship जितने भी partner होगे उस partnership firm में सबके बीच में contract होता है चाहिए वो return हो चाहिए oral हो automatically एक contract बन जाता है तो यह कहता है contract सिरफ उसी के साथ होगा जो की contract करने के लिए eligible होते है योग्य होते हैं जैसे कि कोई अगर व्यक्ति 18 साल से कम उमर का है तो उसके साथ हम कोई contract नहीं कर सकते लेकिन हम उसको partner बना सकते हैं लेकिन उसको full-fledged यानि कि पूरी responsibility के साथ partner नहीं बना सकते वो सिरफ profit में हिस्सा ले सकता है losses में हिस्सा नहीं लेगा ठीक है कोई mentally unsound person है तो उसके साथ contract नहीं कर सकते contract नहीं कर सकते तो वो partner भी नहीं बन सकता ठीक है अगर किसी person के उपर रोक लगा रखी है कि भी partner नहीं बन सकता लोग के द्वारा तो वो भी partner नहीं बन सकता जैसे कि क्या है कोई ऐसी nation है जिसके साथ हमारा youth चला हुआ है ठीक है यह कहता है कि इसमें जो profit होंगे वो अपस में शियर होंगे ठीक है लोशीज का केस अलग होता है क्योंकि कुछ partner ऐसे होते हैं जो सिरफ profit share करने के लिए ही आये होते हैं बिजनस में तो वो कहाई सिरफ profit share करेंगे लोशीयर नहीं करेंगे ठीक है उसके बाद principal agent relationship यह कहता है कि जितने भी partner होंगे वो एक partnership firm के यानि कि उस firm के क्या होंगे owner भी होंगे, principal भी होंगे और क्या हो जाएंगे, agent भी होंगे मतलब हर एक काम के लिए वो उसके responsible होंगे I hope एक इसका short revision हमने लिया है आपके mind में दुबारा से सब revise हो गया होगा अब हम general feature देखेंगे कि automatically क्या है कि कुछ features है जो कि क्या partnership firm में exist करते हैं जैसे कि क्या है सबसे पहरा feature क्या है unlimited liability हाँ जी हमने sole proprietorship में ही पढ़ा था और इसमें भी है unlimited liability क्या होती है, देखें, क्या होता है कि अगर suppose करो कोई firm बंद होती है क्योंकि वो काफी time से loss में जा रही है तो partner चाहते है कि अब हम इसको क्या करें बंद करें और इसका जो भी काम है वो खतम करें ठीक है, जब ये profit नहीं दे रही है तो क्यों चलाएं ठीक है, तो उन्होंने क्या किया उस firm को sale कर दिया और जिनके जिनके पैसे देने थे like loan ले रखा था, ठीक है, किसी से उधार में माल ले रखा था, उनको क्या है, pay कर दिया, ठीक है, ये देखो creditors को क्या कर दिया, उन्होंने firm को sale करके पैसे उनके लोटा दिया, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे creditors बच गए, जिनके पैसे वो क्या है, fully pay नहीं कर पाया, क्यों? क्योंकि sale से जितना profit, मतलब जितना पैसा आया था, वो क्या है, बढ़ चुका है, लेकिन फिर भी क्या कुछ creditors है जिनको unpaid, जो unpaid रहे गए हैं और उनको pay करना है, ठीक है, तो उस case में वो creditor ABC, तीनों के पास जाएंगे, कहेंगी कि हमारा पैसा दो, तो उस case में ABC को चाहे अपने घर से उठा कर उनको पैसा देना पड़े, अपनी कोई personal assets को बेच कर उनको पैसा देना पड़े, लेकिन उनको वो पैसा पे करना पड़ेगा, ठीक है यह देखे, ABC की साइड कहें है, personal assets है ठीक है, अगर creditor का पैसा पूरा नहीं होता है, तो इन case में क्या करेंगे वो इस case में, ABC के पास जाएंगे फिर ABC को उनको पैसा देना पड़ेगा, चाहे फिर वो अपने personal assets से ला कर दे ठीक है, अपने घर से ला कर दे second feature क्या है no separate individuality individuality, इसका मतलब क्या है, जो firm है और जो उसके partners है, वो अलग-अलग नहीं है, दोनों क्या है एक ही है, मतलब वो दोनों अलग-अलग consider नहीं करे जाएंगे जैसे कि क्या है, अगर कोई contract किसी person ने किया, ABC Private Limited हाँ जी, हम निकल एक्जामपल लिया था कि एक firm है, उसका नाम क्या है ABC Private Limited है, और उसके partner कौन है A, B, और C, तीन अलग-अलग person उसके partner है, और वो एक partnership firm चिला रहे है, ABC Private Limited ठीक है, उसमें क्या हुआ ABC Private Limited ने contract किया किसी और third person के साथ ठीक है, अब अगर यह जो contract हुआ है, तो यह माना जाएगा कि यह contract ABC Private Limited के साथ तो हुआ ही है, तो यह automatically किसके साथ भी हुआ है A, B, और C के साथ हुआ है ठीक है, in case contract की अगर कोई भी term या condition fulfill नहीं होती है, तो जो case हो सकता है, वो पर माना जाएगा, उनके partners के उपर माना जाएगा, यह यह नहीं कह सकते हैं, कि हम लोग तो अलग है और हमाई partnership firm अलग है जो case चला हुआ है, वो firm के उपर है हमारे उपर कुछ नहीं है, नहीं जी, उसका दाई तब किसके उपर आएगा, A, B, C यानके उन partners के उपर आएगा, ठीक है तो यह जो firm है, और जो उसके partner है, वो अलग अलग नहीं होते ठीक है, I hope आपको समझाया होगा ठीक है, उसके बाद third क्या है utmost good faith, यह कहता है कि जब तीन लोग, मतलब दो या दो से जादा लोग partnership firm में आते है, ठीक है, तो वो एक दूसरे के उपर उनके आपस में क्या होना चाहिए, fully trust होना चाहिए, trust का मतलब क्या है, कि एक को दूसरे के उपर trust बनाई रखना पड़ेगा, ठीक है, नहीं तो क्या हो जाएगा हमेशा लड़ाईयां होती रहेंगी, ठीक है तो यहाँ पर यह कहता है, कि good faith यानि कि विश्वास बनाई रखने के लिए यह कहता है कि business से related कोई भी बात हो, तो इनको आपस में एक दूसरे से, एक दूसरे को बतानी पड़ेगी, ठीक है बतानी चाहिए, ठीक है साथ में क्या है, अगर कोई ऐसा matter है जो कहें important है तो इसको कहें आपस, जो partners होती है उनको आपस में क्या करना चाहिए, उसको discuss करना चाहिए, जैसे कि ABC पार्टनर है आप देखें, इस picture में क्या कहा रखा है देखें, A कोई बात B को बताता है, B, C को बताता है, तो C को भी B को B को, A को, मतलब आपस में सारी बात जितनी भी है, business से related है वो क्या होनी चाहिए, शेर होनी चाहिए, ठीक है एक partner को अगर कोई बात पता है business से related, दूसरे partner को भी वो पता होनी चाहिए, ठीक है, तो यह कहता है कि आपस में उनके उपर विश्वास होना चाहिए, विश्वास बनाए रखने के लिए क्या होना चाहिए, कि सबको business related सभी बातों के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है उसके बाद, fourth सबसे important है, restriction on transfer of interest, पहले तो interest क्या होता है, कि एक person का एक partnership firm में कितना हिस्सा है, वो क्या होता है, interest मतलब suppose करो, यह ABC तीन पार्टनर है, ठीक है यह तिनों equal equal profits को share करें, यानि कि वो equal partners है, ठीक है, तो यह कहता है कि अगर कोई, अभी restriction on transfer of interest क्या कहता है, देखिए यह कहता है कि ABC तीन पार्टनर है ठीक है, बी चाहता है कि उसका भाई भी इस partnership firm में आ जाए, डी उसका भाई है बी चाहता है बी का भाई है, बी चाहता है कि डी को मैं partner बना लो, ठीक है एक कहता है कि मुझे कोई problem नहीं है, अगर तुम पार्टनर अपना interest किसी को transfer करना चाहता है, लेकिन अगर कोई दूसरा partner उस interest को transfer करने देना नहीं चाहता है मतलब वो नहीं चाहता कि कोई दूसरा कोई और person भी partnership firm में आए तो वो उसको ऐसे रोक सकता है यानि कि अगर किसी को partnership firm में पार्टनर बनना है तो उस case में सभी partners की सहमती होनी जरूरी है, ठीक है अब देखो next case क्या है ABC 3 partner है, B का भाई कोन है D, B चाहता है कि D को partnership firm में ले आऊ, ठीक है A तो पहली agree हो चुका था, ठीक है अब यहाँ पर C भी agree हो गया, ठीक है तो इस case में, D क्या है ABC limited का क्या बन जाएगा partner बन जाएगा, अगर वो बनना चाहता है ठीक है, simple सा meaning यह है जब तक कि सारे partner राजी ना हो जाए तब तक कोई नया person क्या है partnership firm में partner नहीं बन सकता, ठीक है, जब क्या है सबी partner सहमत हो जाते है तब क्या है, कोई भी person क्या है, बन सकता है I hope आपको समझाया होगा, ठीक है उसके बाद, इसके चार ही features दिये गए थे, mainly, ठीक है एक tool kit में अलग सी point दिया हुआ है जो इसके features जैसा ही है, इसलिए कहा है मैंने इसको explain क्या है, ठीक है only individual as a partner यह कहता है, कि सिरफ एक व्यक्ती ही partner बन सकता है, इस line का मतलब क्या है, देखिए ABC private limited है, दूसरी जगे XYZ private limited है, ठीक है ABC में जो members हैं, उनका नाम है ABC, यानि कि तीन partner इसमें काम कर रहे हैं, और XYZ limited में कौन-कौन partner है, XYZ है, ठीक है XYZ, ठीक है अब देखिए, ABC limited क्या है कौन-कौन चला रहा है, ABC तीन person चलाए हुए है, ठीक है अब यह चाहते हैं कि XYZ को हम partner बना ले, यानि कि XYZ private limited को partner बना ले ठीक है, और XYZ भी partner बनना चाहती है, या प्राइवेट limited यह इसकी partner नहीं बन सकती, क्यों नहीं बन सकती, क्योंकि यह खुद भी एक क्या है, firm है क्या है, एक firm है, यह कोई individual नहीं है, कोई एक व्यक्ति नहीं है, ठीक है, लेकिन अगर यह कहता है, कि वहीं XYZ कोन चला रहा है, XYZ चला रहा है, ठीक है, अगर उसमें से कोई person यानि कि suppose करो X क्या है ABC Limited का क्या बनना चाहता है पार्टनर बनना चाहता है ठीक है तो इस case में जो X है वो उसका पार्टनर बन सकता है किसका ABC Limited का क्यों क्योंकि वो क्या है व्यक्ति है ठीक है तो simple सी बात यह है कि सिरफ एक व्यक्ति ही क्या है किसी पार्टनर् का partner नहीं बन सकती ठीक है एक तरफ ABC लिमिटेड है और एक तरफ XYZ लिमिटेड है ठीक है ABC के partner कौन है ABC ठीक है लेकिन उसकी partner अगर XYZ private limited बनना चाहे तो नहीं बन सकते लेकिन X बनना चाहता है तो वो बन सकता है I just जोप आपको समझाया होगा, ठीक है, एक बार विजन ले लेते हैं, unlimited liability का मतलब क्या है, अगर किसी case में creditors को फुल payment नहीं कर पाए, तो उस case में सभी partner मिलकर अपनी personal assets को बेच कर उनके पैसों को पुरा करेंगे, अपने घर से पैसी लाकर उनको देंगे, ठीक है, उसके बाद no separate individuality, इसका मतलब क्या है, अगर कोई contract firm के साथ होता है, तो ये माना जाएगा कि वो contract सभी partner के साथ मिलकर हुआ है, ठीक है, in case contract में कोई default होता है, तो ये नहीं कह सकते कि सिरफ firm के उपर case चलेगा, वो case किस के उपर होगा, A, B, C, मतलब सभी partners के उपर होगा, ठीक है, utmost good faith, ये कहता है कि हर एक partner का पूरा right होता है, कि इसको partnership firm के बारे में हर बात का पता हो, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, सभी को एक दूसरे को हर एक बात बतानी चाहिए, किसे related firm से related, ठीक है, ये fourth है restriction on transfer of interest, ये कहता है कि कोई भी विक्ति अपनी मर्जी से, अपना interest किसी और को नहीं दे सकता, मतलब अपना share किसी को transfer नहीं कर सकता, अगर वो करना चाहता है, तो उससे पहले उसको सभी partner से क्या लेनी पड़ेगी, permission लेनी पड़ेगी, तब ही वो क्या है, अपना हिस्सा किसी दूसरे को दे सकता है, या फिर किसी और बंदे को partner बना सकता है, ठीक है, उ फिर एक व्यक्ति ही क्या है, partner बन सकता है, जो आपको समझाये होंगे, आज हमने देखी क्या पड़ाया है, एक बर आपको इसका व्यू दे देती हूँ, जरनल फीचर हाज हमने इसके पड़े है, ठीक है, एक ही unlimited liability, उसके बाद ये no separate individuality, utmost good faith, और fourth restriction on transfer of interest, ये देखिए only individual as a partner, ये इसका feature नहीं है, टूल किट में दिया हुआ है, लेकिन इसके feature कितरे ही है, तो आप इसको कर लीजेगा, ठीक है, I just hope आपको समझाया होगा, मिलते हैं my next class में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy,